Hello what's up guys, this is Kamil Hussain और आज के इस video में हम आप लोगों के सामने बात करने जा रहे हैं सिंप्लीफाई ऑफ Exponents. जैसा कि मैंने आपको पढ़ाया था पिछले क्लास में कि सिंप्लीफाई ऑफ Exponents जिसमें बेस अलग अलग हो, पिछले दो तीन पार्ट से मैं आपको यही समझाते आ रहा हूँ कि बेस किस तरह से अलग होगा तो किस तरह से एक जैसा बेस किया जाएगा और उसका कैलकुलेशन किया जाएगा। फ्रैक्शनल में मैंने power को भी इंक्लूड कर दिया है, ये अब competitive लेवल की ओर बढ़ चला है, ठीक है। तो इसको किस तरह से solve करेंगे, देखिए मैंने आपको कहा था प्रीवियस पार्ट में ही कि अब मैं जो दूंगा वो Prime number वाला दूंगा। ये Prime number वाला नहीं है, ये इवन नंबर वाला है। ज़ीरो दिख गया ना यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए ज़ीरो दिख गया ना, बेस आपको ज़ीरो दिख गया तो समझिए Prime number नहीं है वो, वो है odd number, sorry even number है वो। तो उसको आप किस तरीके से solve करेंगे, अभी मैं जस्ट इसके बाद Prime number वाला दूंगा, पहले इसको solve कर लेते हैं। इस तरह के जो क्वेश्चन मैं लिखवा रहा हूँ ये सब एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सब आते ही रहते हैं। मैं वही वही क्वेश्चन आपको लिखवा रहा हूँ जो रिपीटेड है, ठीक है। अब वो हमेशा जो एग्ज़ाम में आते रहते हैं, समझ गया। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए video को स्टार्ट करते हैं। तो इसको किस तरीके से हम solve करेंगे, तो देखिए सबसे पहले 400 है, तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। 400 जो है किसका स्क्वायर है, तो 20 का स्क्वायर है। बहुत सारे बच्चों को मैं ये देख रहा हूँ कि उन्हें स्क्वायर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, समझ गए। तो इससे घबराने वाली कोई बात नहीं है। मैं स्क्वायर और रूट से रिलेटेड एक डेडिकेटेड video मैं बना दिया हूँ जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट trick और टिप्स मैंने आपको बता दी हूँ, जिसकी सहायता से आप बड़ी आसानी के साथ ये पता लगा लेंगे कि 400 जो है किसका स्क्वायर होगा, ठीक है। 400 किसका स्क्वायर है, तो 20 का स्क्वायर है 400। तो बोलेंगे सर स्क्वायर पे ही क्यों जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे 2 है, ठीक है, 2 से 2 कैंसिल होना चाहिए, समझ गए। ये बात आपको ध्यान में रखना है, समझ गए, क्योंकि power जो है फ्रैक्शन में नहीं होता है, समझ गए। ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। 400 को हम क्या लिख सकते हैं, 20 का स्क्वायर, समझ गए। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, 20 का स्क्वायर। और देखिए ये तो स्क्वायर है, लेकिन ये 400 पे स्क्वायर था, तो इसको जानते हैं power को power से क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई किया जाता है, समझ गए। और इनटू में यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस सेवन बाई टू, ये काफ़ी लंबा हो गया है, समझ गए। इसको किस तरीके से solve करेंगे, ये वाला दो से ये वाला दो कैंसिल कर देंगे, समझ गए, अपॉन इसको क्या करेंगे, 20 जो है ना माइनस का संख्या एक, यानी आंसर माइनस में आएगा। सिक्स सिक्स जा कितना हो जाएगा बताइए, यहाँ पर 36 हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अब इसे हम किस तरीके से solve करेंगे, यहाँ पर 20 है ना, <clears throat> तो देखिए यहाँ सेवन टू जो हो जाएगा यहाँ पे फोर्टीन, समझ गया, माइनस का संख्या एक है, एक बार यहाँ पे माइनस लग जाएगा, बटा यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी के power कितना हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स। अब जो है माइनस थर्टी सिक्स ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी के power माइनस फोर्टीन इंटू, देखिए यहाँ पे मैंने जैसे इसको इस तरह से किया दोनों का बेस इक्वल हो गया, अब तो यहाँ पे कैलकुलेशन हो जाएगा, समझ गए, इसीलिए यहाँ पे मैंने ट्वेंटी का स्क्वायर लिया था। प्रीवियस क्लास में मैं जितना जा रहा हूँ वो मैं विदाउट बेस वाले को सेम, सेम बेस में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तब जाके उसे solve कर रहा हूँ, उसी तरीके से solve भी होगा, समझ गया। तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी के power कितना हो जाएगा, यहाँ पे थर्टी सिक्स हो जाएगा। आधार समान है यानी बेस दोनों का क्या है, इक्वल है, गुना में power जुड़ जाएगा, ठीक है, तो माइनस फोर्टीन, समझ गए, यहाँ पे हो जाएगा प्लस थर्टी सिक्स। तो यहाँ पर देखिए अपोजिट साइन है, तो समझ गए, अपोजिट साइन है तो यहाँ पर क्या होगा बताइए आप, अपोजिट साइन है तो यहाँ पर घटाव का काम होगा, समझ गए। तो चौंस थर्टी सिक्स में से अगर कहा जाए, थर्टी सिक्स में अगर कहा जाए कि थर्टी सिक्स में अगर मैं फोर्टीन घटाऊँ तो क्या आएगा बताइए आप, छत्तीस में से चौदह जाएगा तो आएगा मेरा ट्वेंटी टू, समझ गए, लेकिन बड़ा वाला अंक प्लस में, इसलिए प्लस में यहाँ पे आंसर हो गया, यानी ट्वेंटी के power ट्वेंटी टू मेरा आंसर आएगा, समझ गए, यही आंसर आएगा, दिस इज़ द आंसर, समझ गया। ट्वेंटी के power कितना आया मेरा ट्वेंटी टू, क्योंकि बड़ा वाला अंक यहाँ प्लस में है ना, तो इसलिए यहाँ पे प्लस आ गया, समझ गया। इंटीजर वाला भी कंसेप्ट इसमें इस्तेमाल हो रहा है, डोंट वरी स्टूडेंट, जिन्हें स्क्वायर एंड रूट में प्रॉब्लम है, बहुत सारे स्टूडेंट को ये रूट निकालना नहीं आता है कि एक सौ चौवालीस का रूट कितना हो, कोई बात नहीं, मैं इस पर आधारित एक डेडिकेटेड video कल आपके लिए, कल नहीं आज ही अपलोड हो जाएगा आप लोगों के लिए, समझ गया, तो उसे ज़रूर देखना। और चैनल पे नए हैं तो like and subscribe ज़रूर कर देना भाई, क्योंकि थोड़ा उत्साह बढ़ाइए हमारा भी, क्योंकि मैं भी थोड़ा मोटिवेट हो सकूँ, समझ गया। तो जैसे कि इस क्वेश्चन को मैंने अब solve कर लिया है, अब अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है Prime number. मैंने आपको कहा था कि Prime number थोड़ा ख़तरनाक होता है, उसमें आपको क्या दिमाग लगाना पड़ेगा भैया, ठीक है, क्योंकि Prime number का जो मल्टीप्लाई डिवाइड वगैरह जितना भी होता है एक यूनिक वैल्यू देता है, समझ गए। यूनिक बोले तो एकदम यूनिक, वो जल्दी किसी के टेबल में नहीं आता है, समझ गए। जैसे कि यहाँ पे अगर दूसरा क्वेश्चन की बात की जाए तो देखें यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पर आएगा मेरा पाँच सौ उनतीस के power कितना मैं लिख दूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थ्री, समझ गए, और इन सभी पे होल पे power minus three by two, ठीक है। ये प्योर competitive लेवल का है भैया, ठीक है, क्योंकि Prime number वाला जो है ना वो ज़्यादातर कंपटीशन में ही पूछा जाता है।
यहाँ पे देखिए माइनस कितना हो गया, एट। इसको किस तरीके से solve किया जाएगा वो आपको बनाते बनाते हैबिट हो जाएगा कि कौन सा Prime number वाला है, कौन सा विदाउट Prime number वाला है, ठीक है। क्योंकि ये जो गुना जल्दी किसी के टेबल में नहीं आया है, ठीक है, जिसका मल्टीप्लाई एक यूनिक वैल्यू दे, वो पहचानने का एक तरीका है कि वो Prime number का मल्टीप्लाई है या स्क्वायर रूट, जो भी आप कहिए, समझ गए। जैसे अब इसको किस तरीके से solve किया जाएगा, तो यहाँ पर देखना है, इस पे देखिए ये दो है ना, तो हमको स्क्वायर ही में बनाना है। नीचे दो है ना, तो यानी कुछ ऐसा वैल्यू लेना है कि दो से दो यहाँ पे कैंसिल हो जाए। और यहाँ पे भी देखिए एक मैं आपको trick बता दूँ, नीचे देखिए तेईस है, ठीक है, नीचे क्या है ट्वेंटी थ्री है, तो ट्वेंटी थ्री तो एक Prime number है, ठीक है, ट्वेंटी थ्री Prime number है ना, तो ऐसा कोई टेबल नहीं है जिसमें ट्वेंटी थ्री टेबल में है, ठीक है। ट्वेंटी थ्री क्या है, Prime number है, वो सिर्फ ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री से ही कटेगा और वन से कटेगा, क्योंकि वन सबसे ही कट जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान देना है कि ट्वेंटी थ्री का यहाँ पे हम स्क्वायर नहीं कर सकते हैं, ट्वेंटी थ्री किसी का भी स्क्वायर नहीं है, समझ गए। तो इसीलिए फाइव पाँच सौ उनतीस कितना, तेईस का स्क्वायर होगा, समझ गए। पाँच सौ उनतीस किसका स्क्वायर होगा, तेईस का ही स्क्वायर होगा। तो इसको किस तरीके से solve किया जाएगा, तो यहाँ पे देखिए इसको हम ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, समझ गए। ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर हम इसको लिख सकते हैं किस तरीके से, और इसको थ्री से क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पे माइनस थ्री बाई टू, क्योंकि आपको पता है power power में मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री के power माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। इसको दो वाला, ये वाला दो से ये वाला दो कैंसिल आउट कर देते हैं। यहाँ पर देखिए किस तरीके से इसको solve किया जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। इसको मैं थोड़ा और ऊपर लिख देता हूँ। यहाँ पे हो जाएगा देखिए ट्वेंटी थ्री के power यहाँ पे देखिए थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, लेकिन माइनस में होगा क्योंकि ये देखिए एक माइनस में है, तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री का माइनस नाइन बट्टा ट्वेंटी थ्री के power माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, समझ गए। ट्वेंटी थ्री के power यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो सिक्सटीन हो जाएगा, समझ गए। तब देखिए यहाँ पर किस तरीके से solve किया जाएगा इसको, इसको ट्वेंटी थ्री माइनस नाइन, समझ गए, इंटू ट्वेंटी थ्री कितना हो जाएगा, यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस में था, इसको ऊपर की ओर कन्वर्ट करेंगे तो प्लस में आ चला जाएगा, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा माइनस नाइन प्लस सिक्सटीन, समझ गए। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पे है हमारा अपोजिट साइन, समझ गए। यहाँ पर क्या है हमारा अपोजिट साइन है, समझ गए। तो यहाँ पे घटाव का काम होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या ध्यान में रखना है कि यहाँ पे घटाव का काम होगा। यहाँ पे कितना मैं power लिख दूँ, देखिए अपोजिट साइन है तो यहाँ पे घटेगा, तो सोलह में से नौ जाएगा तो बताइए कितना बचेगा, बचेगा सात, ठीक है। तो यहाँ पे हम power में सात लिख देंगे। अब प्लस सात वैल्यू देगा क्योंकि देखिए बड़ा वाला अंक सोलह है, सोलह के बाएं तरफ प्लस का निशान है, यानी आंसर पॉजिटिव आएगा ट्वेंटी थ्री के power सेवन। इसको अगर आप मल्टीप्लाई कीजिएगा ट्वेंटी थ्री के power सेवन, कहने का क्या मतलब है, ट्वेंटी थ्री के power सेवन, ट्वेंटी थ्री को ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करना है, लेकिन कितना बार power डिसाइड करेगा तो सात बार, तो dot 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 seven times. अब समझ जाइए कि ये कितना ज़्यादा लार्ज वैल्यू देगा, समझ गए। गुना करते करते तो हालत ख़राब हो जाएगा, समझ गए, इसलिए इसको Exponents के फॉर्म में लिखा जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये सब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के लिहाज से, समझ गए, ये बात आपको थोड़ा ध्यान में रखनी है। देखिए अगला क्वेश्चन जो है तीसरा, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, ये बोर्ड में ही बहुत बार पूछ चुका है, समझ गए, Exponent से कंपटीशन के लिहाज से तो पूछा ही जाता है, समझ गए। power थ्री और यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा सेवन बाई टू अपॉन यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी फोर, समझ गए, सेवन और यहाँ पर हो जाएगा माइनस थ्री। <clears throat> इसको किस तरीके से solve किया जाएगा, तो इसको solve करने का बड़ा ही आसान तरीका है। पाँच सौ छिहत्तर दिख रहा है, यहाँ पे चौबीस है, तो पाँच सौ छिहत्तर जो है ना वो है चौबीस का स्क्वायर। <clears throat> किसका स्क्वायर है, चौबीस का, तो यानी चौबीस को चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, पाँच सौ छिहत्तर आएगा। तो वो स्क्वायर ही क्यों करूँगा, क्योंकि यहाँ पे दो है। इसको देखते हुए हमेशा काम कीजिए। आइए जो चौबीस है ना, चौबीस आपको ध्यान में रखना है, चौबीस का, चौबीस किसी का स्क्वायर नहीं है सर, समझ गए, बारह दूना चौबीस होता है, ठीक है, तो ये स्क्वायर नहीं है। स्क्वायर कहने का मतलब है बारह को बारह से ही मल्टीप्लाई किया जाए, ठीक है, या दो को दो से ही किया जाए, तो दो टू टू जा कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो यानी चौबीस किसी का स्क्वायर नहीं है, तो इसको हम ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते। ट्रांसफॉर्म किसको करेंगे, इसको बड़ा वैल्यू को ही छोटा वैल्यू में स्क्वायर के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं चौबीस का स्क्वायर power है, मल्टीप्लाई कर देंगे into minus seven by two हो जाएगा, समझ गए। ये वाला दो से ये वाला दो कैंसिल आउट हो जाएगा, बटा ट्वेंटी फोर, यहाँ power से power को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सेवन थ्री से कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन, माइनस का निशान है ना तो यहाँ पे माइनस लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर किस तरीके से आएगा फाइनल आंसर चौबीस, देखिए सेवन थ्री से कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन हो जाएगा, समझ गया। यहाँ पे चौबीस के power कितना हो जाएगा, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी वन, तो देखिए यहाँ चौबीस के power माइनस ट्वेंटी वन, ये तो जस का तस रहेगा, समझ गए। इसी को बस हम ऊपर शिफ्ट कर देंगे तो ट्वेंटी फोर के power प्लस ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है। प्लस बोला नहीं जाता है, ये बात ध्यान में रखिए।
तो देखिए ये जो है दोनों का बेस सेम है, बीच में क्या चीज़ है, गुना का निशान है, power क्या चीज़ हो जाएगा, ऐड हो जाएगा twenty one plus minus twenty one plus twenty one. हाँ तो अब देखिए ये बड़ा ही एक अच्छा सा वैल्यू देगा। ट्वेंटी फोर के power कितना हो जाएगा, ज़ीरो, क्योंकि अपोजिट साइन है, ठीक है। तो ट्वेंटी वन में से ट्वेंटी वन जाएगा तो ज़ीरो बचेगा। किसी भी संख्या पे power ज़ीरो, उसका वैल्यू मैंने क्या बताया था आपको, एक, यानी इसका आंसर कितना देगा आपको, वन मिलेगा। समझ गए। किसी भी संख्या, चाहे एक लाख, दो लाख, दस लाख, पचास लाख, उस पर power ज़ीरो यानी उसका वैल्यू एक। कोई भी हम नंबर है जैसे टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, सिक्स, ये हम क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि इस पर power वन है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे हम लोग one two three four five six पढ़ते हैं। अगर इस पर power ज़ीरो हो जाएगा तो उसका वैल्यू हो जाएगा वन, अगर टू हो जाएगा तो आप जान ही रहे हैं टू इंटू टू लिख देंगे तो यानी आंसर आ जाएगा फोर। समझ गए। तो जिन भी बच्चों को power और Exponents में प्रॉब्लम हो रहा है वो comment में ज़रूर लिखें। समझ गए स्टूडेंट। और आप लोगों के लिए एक डेडिकेटेड video मैंने आज अपलोड कर दूंगा, ठीक है, किसके रिलेटेड, तो भाई आप लोग का रिलेटेड होगा वह स्क्वायर और रूट के। जिन बच्चों को स्क्वायर रूट नहीं निकालने आता है, प्राइम फैक्टराइजेशन में प्रॉब्लम होते है, सबसे पहले मैं प्राइम फैक्टराइजेशन को ही कवर करूँगा, समझ गए। तो उस पर जैसे रिलेटेड हो जाएगा तो प्राइम फैक्टराइजेशन मैं आपको बताऊंगा। पहले तो मैं इसका आपको स्क्वायर एंड रूट बताऊंगा, फिर प्राइम फैक्टराइजेशन की मैं और बढ़ जाऊंगा, रूट निकालना आपको सिखा दूंगा, वर्गमूल जिसे कहते हैं, घनमूल कह सकते हैं, वो आप निकाल लेंगे तो Exponents का जितना भी किस्सा है ख़त्म हो जाएगा। competitive लेवल से बोर्ड लेवल नाइन टेंथ जितना भी हो, इलेवन ट्वेल्थ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई भी किताब हो आराम से सॉल्व हो जाएगा। video pasand aye to like share और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। Now we are meeting in the next class.